स्टूडेंट्स, अब स्टार्ट करते हैं हम uniaxial, biaxial, uniaxial, biaxial shear stress. ये कि इस टाइप के स्ट्रेसेस जो अप्लाई होंगे उन पे ये सिग्मा एन इन सब की वैल्यूज़ कितना होंगी। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं uniaxial stress. Uniaxial stress, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ यहाँ पे। यूनिएक्सियल स्ट्रेस, यूनिएक्सियल स्ट्रेस यानी कि कोई बार है, कोई क्यूब है, उस पर सिर्फ एक डायरेक्शन में स्ट्रेस लग रही है, ठीक है। अब उसमें कोई हम एक प्लेन कट कर रहे हैं, प्लेन कट कर रहे हैं जो हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल बनाता है, हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल बनाता है। तो उसको हमने एक इस प्लेन, इस वेज को हमने कट करके यहाँ पे अलग कर लिया और ये फ्री बॉडी डायग्राम बना दिया इसका, सिग्मा, ये टाउ, ये सिग्मा एन, ये चीज़ें इसमें फ्री बॉडी डायग्राम बना दिया, ठीक है। अब इस फ्री बॉडी डायग्राम के बाद दो एक चीज़ें इसमें और अराइज होती है कि थीटा हमने यहीं क्यों लिया, कोई दिक्कत नहीं है, हम थीटा यहाँ भी ले सकते हैं, ठीक है। जो वैल्यू आप यहाँ कैलकुलेट कर रहे हो इस वैल्यू के लिए, उसमें साइन कॉस टेन जो भी आएगा उसमें 90 माइनस थीटा, 90 माइनस थीटा करके वैल्यू रख देंगे तो वो इस वाली वैल्यू के लिए आ जाएगा। एक जगह के लिए आप फॉर्मूला लगाइए, दूसरे साइड के लिए कैलकुलेशन कर सकते हैं, मगर ऐसा करने की ज़रूरत नहीं होती। ऑलरेडी थीटा इस जगह पे या इस कॉर्नर पे देके पूछा होगा, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल याद रखना आपको, हॉरिजॉन्टल के साथ या वर्टिकल के साथ, एक्स एक्सिस के साथ या वाई एक्सिस के साथ ये थीटा की वैल्यू दी जाएगी। दोनों चीज़ें मैंने एक आधे जगह पे एक्सप्लेन कर दी हैं, दोनों के फॉर्मूले बता दिए हैं, ठीक है। तो इसके लिए जो नॉर्मल स्ट्रेस होगी, इसके लिए जो नॉर्मल स्ट्रेस होगी यानी सिग्मा एन की वैल्यू, ये, ये वाली वैल्यू जो है इसकी वैल्यू होगी सिग्मा यानी कि जो अप्लाइड लोड होगा न्यूमेरिकल में जो इसकी वैल्यू गिवन होगी इनटू साइन स्क्वायर ये वाला थीटा, साइन स्क्वायर ये वाला थीटा। अब बात करेंगे, मैंने जो कहा अभी कि थीटा अगर ऊपर लिया लेते तब क्या गलत होता, साइन लगाओगे तब गलत होगा, तब यहाँ पे साइन नहीं लगाना है। देखो मैंने इसको फिर से एक्सप्लेन कर रखा है यहाँ पे, ये ऐसा या ऐसा हो जिसमें वर्टिकल से लिया गया हो थीटा की वैल्यू, वर्टिकल थीटा की वैल्यू लिया गया है, तब यहाँ पे क्या करोगे, sigma N equal to sigma, ठीक है, कॉस स्क्वायर थीटा बना देंगे। क्यों कॉस स्क्वायर थीटा क्यों, क्योंकि देखो यहाँ मैंने एक्सप्लेन किया है साइन 90 माइनस थीटा, क्योंकि ये एक 90 हो गया, एक ये थीटा हो गया, दूसरा वाला क्या होगा 90 माइनस थीटा। टोटल तीनों की, तीनों का समेशन क्या होगा, ये थीटा प्लस ये थीटा और प्लस ये 90, टोटल 180। 180 में से एक 90 माइनस किया, एक 90 माइनस किया तो कितना बचा, सिर्फ 90। नाइन, उस 90 में से उस 90 में से एक, एक थीटा माइनस किया, कौन सा वाला, ये नीचे वाला, ये वाला थीटा माइनस किया, इस नीचे वाले थीटा को माइनस किया तो क्या बचा, 90 और माइनस थीटा, ठीक है। तो ये दूसरा वाला क्या हो जाएगा, 90 माइनस थीटा, तो साइन 90 माइनस थीटा क्या बन जाएगा, कॉस थीटा। तो यहाँ पे क्या आ गया, कॉस थीटा आ गया। तो अगर हॉरिजॉन्टल वाला हॉरिजॉन्टल से देखना है, हॉरिजॉन्टल से रहेगा तो साइन लोगे, और वर्टिकल से कहीं न्यूमेरिकल में दे देते हैं तो आपको याद रखना है कि सीधा कॉस वाला होगा, वर्टिकल से कॉस वाली वैल्यू लेनी है। ये किसकी वैल्यू है, सिग्मा एन की वैल्यू, दोनों कंडीशन में सिग्मा एन की value, normal stress sigma N. अब टेंजेंशियल स्ट्रेस टाउ, टेंजेंशियल मतलब shear stress, tangential stress tau की वैल्यू कितना होगी, sigma by two sine two theta, ठीक है, sigma by two sine two theta, ठीक है, sigma by two sine two theta. और इसमें चेंजेस क्यों नहीं है, क्योंकि साइन टू थीटा क्या करोगे, जब इसको 90 माइनस थीटा करोगे, दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 180 माइनस थीटा आ जाएगा, तो ये सिर्फ वैल्यू माइनस में आ जाएगी, जो कि ये सिर्फ डायरेक्शन को चेंज कर देगी, ये डाउनवर्ड है तो ये अपवर्ड हो जाएगा, बस इस तरह से साइन की वैल्यू चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें, इसमें इसलिए चेंजेस नहीं है क्योंकि 180 माइनस थीटा साइन थीटा ही होगा। अब बात करते हैं मैक्सिमम और मिनिमम की। मैक्सिमम और मिनिमम की, जब थीटा की वैल्यू ज़ीरो होगी, किस वाले केस में, इसी केस में, इसी केस में थीटा की वैल्यू अगर ये देखो यहाँ से यहाँ तक में थीटा की वैल्यू है, अगर थीटा की वैल्यू ज़ीरो हो जाए तो ये पहले यहाँ तक थीटा जाएगा, पर अगर थीटा हो ही ना, ये थीटा ज़ीरो हो जाए तो क्या बचेगा, सिर्फ एक लाइन बचेगी, ये, ये वर्टिकल ही रह जाएगा, ठीक है। वर्टिकल रह जाएगा तो क्या होगा, sigma, sigma N equal to sigma, क्यों, कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा सिर्फ sigma equal to sigma, sigma, ये मैक्सिमम वैल्यू आ गई। एक्चुअल में होगी भी कि जो अप्लाइड लोड है, जो अप्लाइड लोड है वही मैक्सिमम हो सकता है, सिर्फ जब, जब यूनी एक्सियल है, क्योंकि अब जितना अप्लाई है उससे ज़्यादा थोड़ी ना वैल्यू हो जाएगी मैक्सिमम की, ये मैक्सिमम वैल्यू हो गई। अगर दो वैल्यूज़ होती तब की बात अलग थी, जब दो वैल्यूज़ होती तब की बात अभी दू-, दूसरा फॉर्मूला हो जाएगा उसके लिए। अब जब theta equal to forty five degree, तो इसमें टाउ वाले में वैल्यू रखते हैं तो sine two theta ninety, sine बन जाएगा 90 डिग्री, तो theta equal to theta by two बचेगा, ठीक है। Theta, sorry, tau equal to Tau equal to sigma by two बचेगा। ओके, ये हो गया इसका टाउ मैक्स की वैल्यू, टाउ मैक्स की वैल्यू। अब इसके ऊपर भी मैंने एक जगह दे रखा है, यहाँ, यहाँ के लिए, इस वाले के लिए, इस वाले के लिए, ये तो नीचे वाले के लिए था, इस वाले के लिए जब theta equal to ninety degree, theta ninety degree मतलब ये थीटा यहाँ तक है, ये थीटा 90 डिग्री यहाँ तक पहुँच जाए तो क्या हो जाएगा, ये वर्टिकल हो जाएगा, ये जो प्लेन ऐसे इंक्लाइंड है ये वैसे वर्टिकल हो जाएगा। ऐसे केस में sigma equal to sigma N equal to normal क्या हो जाएगा, जितना अप्लाइड लोड है उसके बराबर हो जाएगा। जब theta equal to forty five degree यानी कि 45 डिग्री पे इंक्लाइन जब होगा ये तो tau equal to sigma by two होगा। ये तो सिर्फ हो गया यूनी एक्सियल स्ट्रेस के लिए, ठीक है, यूनी एक्सियल स्ट्रेस के लिए। अब बाई एक्सियल के लिए क्या होगा, बाई एक्सियल मतलब जब एक्स और वाई दोनों डायरेक्शन में अप्लाई हो रहा लोड और हमने एक प्लेन कट किया है, इस तरह से प्लेन कट किया है। इसमें प्लेन ये क्या हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, किसी भी एंगल पे हो सकता है। मैंने अभी आपको बताया कि प्लेन ये, ये हमने तो मान के चल रहे हैं, कोई एक प्लेन एंगल ले लिया, ये कोई और एंगल होगा, कोई और एंगल हो सकता है, और एक ऐसा एंगल भी होगा जब ये सिग्मा, ये सिग्मा एन की वैल्यू मैक्सिमम होगी या मिनिमम होगी और ये टाउ की वैल्यू ज़ीरो होगी, उसको बोलेंगे माइनर principal plane और मेजर principal plane. दो वैल्यूज़ होंगी, जब मैक्सिमम होगा तो मेजर होगा, जब मिनिमम होगा तो माइनर होगा। अब इसमें ऐसे केस में ये देखो, इसका वेज मैंने यहाँ, हमने यहाँ से इसे कट करके निकाल लिया, इसको इस तरह से कट करके निकाल लिया, ये जिसमें sigma Y, sigma X, tau और ये शियर लगेगा। मैंने बताया जब भी कोई प्लेन कटता है इंक्लाइन तो उसमें शियर लगता है, तो शियर लगा तो इसमें सिग्मा एन की वैल्यू कितना हो गई, sigma X plus Y by two और sigma X minus Y by two cos two theta. अभी मैं इसको और अभी आगे समझाऊंगा, जब शियर लगेगा तो इसमें एक वैल्यू और प्लस हो जाती है, tau X Y, tau X Y cos, जो भी अभी आगे मैं इसको समझाऊंगा, ये वहीं वहाँ से भी आप याद कर सकते हैं इसको। ये वाली वैल्यू बार बार याद करने की ज़रूरत नहीं है, वो एक फॉर्मूला याद करोगे दोनों याद हो जाएगा, ठीक है। और टाउ की वैल्यू कितना होगी, X minus Y by two sine two theta, ठीक है। रिजल्टेंट जो बात कर रहे थे, रिजल्टेंट और सिग्मा एन और टाउ दोनों का रिजल्टेंट होगा रिजल्टेंट स्ट्रेस। टाउ मैक्स कितना होगा, टाउ मैक्स होगा sigma X minus Y by two, और जब when sigma equal to forty five degree, इसको बोलते हैं angle which makes principal stress, angle which make principal stresses, ठीक है। टाउ, टाउ मैक्स के लिए हो गया theta equal to forty five degree के लिए। अब major principal stress, minor principal stress, दो चीज़ें मैंने बताया था। मेजर principal stress यानी कि टाउ मैक्स, टाउ मैक्स की वैल्यू होगी जब 45 डिग्री, इसकी वैल्यू जब होगी, ये टाउ मैक्स नहीं, सिग्मा टाउ मैक्स तो होगा प्लेन ऑफ मैक्सिमम शियर, ये वैल्यू नहीं। जब थीटा की वैल्यू 45 डिग्री होगी तो यहाँ उठा के आप रखोगे इसको, cos two theta one eighty four ninety, यहाँ भी नाइन्टी, यहाँ भी नाइन्टी हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या होगा, देखो यहाँ पे जब theta equal to forty five degree रखेंगे आप, theta equal to forty five degree रखेंगे तो ये बन जाएगा कितना, साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी यानी कि वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा तो sigma x plus y by two ये जो वैल्यू यहाँ पे नीचे लिखी हुई है, ठीक है। ये तो हो गया इसके लिए, ये चीज़ ये सही नहीं है। एंगल पर विच मैक्सिमम principal stress है, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस, ये मैक्सिमम principal stress नहीं होगा, यहाँ पे मैक्सिमम शियर आएगा, मैक्सिमम शियर आएगा। अब बात करते हैं मेजर और मिनिमम, मैं बार बार जो बात कर रहा था, सिग्मा मैक्स, मैक्स क्या है, sigma x plus y by two, under root, ये अंडर रूट के अंदर लगाए बिना भी हम इसको आगे सॉल्व कर सकते थे, पर मैं अंडर रूट के अंदर इसलिए सॉल्व कर रहा हूँ क्योंकि भी आगे वाला जो फोर्थ वाला ऑप्शन है, फोर्थ वाले में इसी तरह से उसको आप याद कर सकते हैं, इसलिए मैंने इस फॉर्म में सॉल्व किया है। अदरवाइज इसका सिग्मा मैक्स क्या होगा, x plus y by two plus x minus y by two, okay. और माइनर का क्या होगा, माइनर में देखो यहाँ पे प्लस आएगा, मेजर वाले में प्लस आएगा, माइनर वाले में माइनस आएगा, बाकी चीज़ें सेम हैं, ठीक। और ये चीज़ यहाँ पे जो मैंने बताया अभी, ये प्रिंसिपल नहीं, प्लेन ऑफ मैक्सिमम शियर आएगा, plane of maximum shear stress आएगा। आगे बात करते हैं शियर स्ट्रेस ओनली। जब शियर स्ट्रेस ओनली, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जब सिर्फ शियर अप्लाई हो रहा हो, इस तरह से प्लेन कट कर लिया इसका, sigma N tau theta, tau theta मतलब शियर, इसमें टाउ थीटा लिखा गया है, तो सिग्मा एन इक्वल टू, जब ये थीटा नीचे है तो tau x y sine two theta और minus tau x y cos two theta, sigma और थीटा की वैल्यू यही आ जाएंगी। जब ये एंगल ऊपर वाला लेंगे वर्टिकल के साथ में तो sigma x y sine two theta और कॉस टू थीटा प्लस में आ जाएगा, माइनस प्लस क्यों, क्योंकि यहाँ पे जब वैल्यू 90 माइनस थीटा रखोगे तो दो से मल्टीप्लाई होने के बाद 180 माइनस थीटा बन जाएगा और 180 minus theta minus sine theta, sine two theta यानी कि समझा देता हूँ मैं इसको, साइन टू नाइन्टी माइनस थीटा, तो ये साइन टू अंदर जब मल्टीप्लाई होगा तो ये बन जाएगा 180 माइनस थीटा, 180 माइनस टू थीटा, और साइन 180 माइनस थीटा होता है माइनस साइन थीटा, तो माइनस जो है इसको इस माइनस को प्लस कर देगा, तो इसलिए यहाँ पे माइनस नहीं है, ठीक है, यहाँ पे भी माइनस नहीं है, ये देखो मैंने एक्सप्लेन कर रखा है, साइन 180 माइनस थीटा और कॉस 180 माइनस थीटा, ये दो चीज़ें मैंने एक्सप्लेन कर रखी हैं। यह है थीटा पी और phi P, angle at which maximum principal stress, और मे-, मेजर और माइनर principal stress क्या होगा, मेजर यानी कि maximum principal stress tau max होगा सिग्मा एक्स वाई, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ शियर।